ओम स्यंति बाबा हम सभी को स्रेश्वमान धारी बनाने आए हैं आते ही याद दिलाया बच्चे तुम बहुत रोयल कुल के हो तुम ब्रह्मान कुल की महानातमे हो तुम देव कुल की महानातमे हो तुम प्रभु पालना में पलने वाले हो स्वमान जगाया हम सब का और बाबा कहते हैं कि जितनी उची द्रश्टी से मैं तुम सब को देखता हूं तुम भी अपने को वैसी ही उची द्रश्टी से देखो चरविचार करें बाबा हमें किस महान द्रश्टी से देखता है फिर देखते हैं कि ये वही हैं जिनकी मंदिरों में पूजा हो रही है ये वही हैं जिनके दर्सनों के लिए भक्त लंबी भीड लगाते हैं ये वही हैं जो कभी स्रस्टी के हीरो एक्टर रहे हैं बहुत उची दर्स्टी है बाबा की ये मेरे नैनों के नूर हैं, ये वही हैं जिन्होंने मेरे स्वरक को दो युग तक संभाला, निशकंटक रखा, निर्विधन रखा, अटल अखंड सामराज किया, हम अपने स्वमान को जगाएं। जिसके पाद स्वमान नहीं होता, उसके अंदर ही इन भावनाएं रहती हैं, वो सदा दूसरों की और प्यासी नजरों से देखते हैं, वो चाहते हैं, हमें दूसरे कुछ दें, वो मांग भी करते हैं, धन की मांग भी करते हैं, मान सम्मान की मांग भी करते हैं, लेकिन जो उनके पीछे पर च्छाई की तरह आता है। उनके जेवन में तो बहुत रोयल्टी आ जाती है। उनका आत्म विश्वास बहुत बढ़ जाता है। उनके छोटे विचार भी सदा के लिए नस्थ हो जाते हैं। तो अपने इस ज्ञान और योग के यात्रा में आगे बढ़ते हुए। अपने मंजिल पर पहुंचने के लिए हमें अपने स्रेष्ट स्वमान को पहचानना है। उसे स्विकार करना है। कभी-कभी ऐसा होता है कि बच्पन से ही मनुस के अंदर कुछ हीन भावनाए रही। उसका जनम गरीवी में हुआ। उसको बार-बार असफलता मिली। वो पढ़ाई लिखाई में बहुत होसियार नहीं थे। उनसे लोगों ने दुर्व्यभार किया। उनको नीचा दिखाया तो उनका स्वमान जाता रहा। लेकिन अब उस सब को भूलकर हम अपने स्टेश स्वमान को याद करें। मनुस्यों ने हमें स्वमान भले न दिया हो। लेकिन इस समय तो स्वयम भग्मान हमें स्वमान दे रहे हैं। सम्मान दे रहे हैं, हम उसके इस वरिये नसे में रहा करें, और पुरानी बातों को संपोन रूप से विराम लगा दें, जो कुछ भी हुआ, ही नभावनाएं चाहे कैसी भी रही, अब बहुत अच्छी तरहे, स्वमान का चिंतन करेंगे, चिंतन परमावश्चक है, पहला कदम होता है, स्विकार करना, दूसरा कदम होता है, उसका चिंतन करना, मान लो, बाबा ने हमें स्वमान दिया, तुम वही हो, जिनकी मंदिरों में पूजा हो रही है, हम इसे स्विकार करें, स्विकार इसलिये करें कि जो हम ही कह रहा है वो हमारे आदी मध्य कि हमारे मंदिरों में हमारे चेहरों पर भी अब तक दिव्यता और तेज जह लगता है ये पुजनिये पद हमने कैसे प्राप्त किया था सुवयम भगवान जब धरा पर आए तो हम उसके कारियों में सहयोगी बने थे हम पवित्र बने थे इसलिए हम पुज बन गए चिंतन करेंगे तो जिनके धर्शनों से ही भक्त प्रसन हो जाते थे वो मैं हूँ तो मेरा चेहरा कितना दिव्यता से भरपूर कितना महान होना चाहिए तो आज सारा दिन हम यह भ्यास करेंगे मैं इस्ट देव देवी हूँ हीरो एक्टर हूँ इसरस्ति की महान आत्मा हूँ और योग भ्यास करते हुए अपने को मस्तक सिंगहसन पर बैठा हुआ स्वराज अधिकारी आत्मा बहुत ते जस्वी आत्मा देखेंगे ये दे अलग है मैं अलग हूँ मैं स्वराज अधिकारी हूँ मन बुद्धी की मालिक हूँ मन बुद्धी को मेरे आदेश का पालन करना ही है अपने मन को बार बार कहेंगे तुम श्यान्त हो जाओ और बुद्धी को आदेश देंगे हे मेरी बुद्धी तुम इस्थिर रहो स्वच्छ हो जाओ बेलकुल दिव्यता से भरपूर हो जाओ क्योंकि तुम्हें अब बाप समान बनना है ओम स्यंति